Mastermind Of GK में फिर से आप लोग का स्वागत है दोस्तों। आज हम बिहार से संबंधित 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं जो एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप वीडियो को पूरा अवश्य देखें। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए इस वीडियो का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है कि वर्तमान में बिहार से संपत्ति का मुख्य स्रोत क्या है? वर्तमान में बिहार में संपत्ति का मुख्य स्रोत क्या है दोस्तों? तो जैसा कि सभी हम लोग जानते हैं कि बिहार में कृषि की कृषि होती है, तो मुख्य स्रोत क्या है? कृषि ही होगा। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि जौ की सर्वाधिक खेती बिहार के किस जिले में होती है? तो जौ की खेती सबसे ज़्यादा बिहार के चंपारण जिले में होती है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बरनार जलाशय परियोजना किस जिले में स्थित है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। बरनार जलाशय परियोजना बिहार के जमुई जिले में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कोसी परियोजना किस वर्ष बनकर तैयार हुई? बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि कोसी परियोजना है जो बनकर कब तैयार हुई थी? तो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बिहार के कौन से जिले का सर्वाधिक क्षेत्र नलकूपों द्वारा सींचा जाता है? अर्थात बिहार में कौन सा जिला है जहां सिंचाई नलकूपों द्वारा अधिक की जाती है? तो कौन सा जिला है दोस्तों? समस्तीपुर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का नाम क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कितने बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि बिहार का प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का नाम क्या है? तो गंडक गंडक परियोजना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार की कहलगांव ताप विद्युत परियोजना किस देश की सहायता से शुरू की गई है? शुरू की गई। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश की सहायता से? रूस की सहायता से। जी हाँ, बिहार की कहलगांव ताप विद्युत परियोजना भागलपुर में है, इसकी शुरुआत कब की गई थी? दोस्तों इसमें दो क्वेश्चन बन रहा है, कभी कभी पूछेगा कि कहलगांव है जो कहाँ स्थित है, तो कहाँ स्थित है? भागलपुर में है। अब कह रहा है कि बिहार की कहलगांव ताप विद्युत परियोजना भागलपुर में है, इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इसकी शुरुआत की गई थी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि दुर्गावती जलाशय परियोजना किस जिले में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहाँ स्थित है दुर्गावती? रोहतास में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार के किस जिले में नहरों से सर्वाधिक सिंचाई होती है? जी हाँ दोस्तों, नहर से सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ होती है? भोजपुर में होती है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में सिंदूर फैक्ट्री कहाँ स्थित है? जी हाँ दोस्तों, बिहार में सिंदूर फैक्ट्री कहाँ है? लखीसराय में है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में तेल शोधक कारखाना बरौनी में किस देश की सहायता से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में शुरू की गई? जी हाँ दोस्तों, जो बरौनी तेल तेल शोधक कारखाना है वह किस देश की सहायता से शुरुआत की गई थी? तो रूस की सहायता से। अब कब की गई थी दोस्तों? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। इसको भी आप याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार का ताप बिजली घर कहाँ स्थित है? जहाँ दोस्तों बिहार का एक बिजली घर है जो ताप के द्वारा संचालित होता है, ताप के द्वारा बिजली उत्पादन की जाती है, तो कहाँ स्थित है? तो मुजफ्फरपुर में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि बिहार में पहले चीनी उद्योग की स्थापना किस वर्ष की गई? हाँ जी हाँ दोस्तों, बिहार में सर्वप्रथम चीनी उद्योग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1904 ईस्वी में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में प्रथम चीनी का कारखाना किसके द्वारा स्थापित किया गया था? यहाँ दोस्तों ऑप्शन दिया रहेगा डचों द्वारा, अंग्रेजों द्वारा, पुर्तगालों द्वारा। तो जो बिहार में प्रथम चीनी का कारखाना स्थापित किया गया था वह डचों के द्वारा किया गया था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में सिंदूर उद्योग कहाँ है? पहले भी डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों कि बिहार में सिंदूर फैक्ट्री या सिंदूर उद्योग कहाँ है? तो लखीसराय में है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में उर्वरक उद्योग कहाँ अवस्थित है? बिहार में उर्वरक, उर्वरक यानी खाद्य, बिहार में उर्वरक उद्योग कहाँ स्थित है? तो बरौनी में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में सीमेंट उद्योग कहाँ पर स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। बिहार में सीमेंट उद्योग कहाँ पर स्थित है? तो डालमिया नगर में है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में बंदूक बनाने का कारखाना कहाँ अवस्थित है? तो बिहार में बंदूक बनाने का कारखाना कहाँ अवस्थित है? मुंगेर में। दोस्तों इस वीडियो में सभी प्रश्न है जो बिहार से संबंधित है, जीविका में इससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, इसलिए वीडियो का लास्ट तक बने रहें। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठाकुर पेपर मिल्स लिमिटेड कारखाना कहाँ स्थित है? तो ठाकुर पेपर मिल्स लिमिटेड कारखाना कहाँ स्थित है? समस्तीपुर में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में निर्माणाधीन रेल पहिया कारखाना कहाँ अवस्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बिहार में निर्माणाधीन रेल पहिया कारखाना कहाँ अवस्थित है, यानी पूर्ण रूप से अभी निर्माण नहीं हुआ है, अभी काम चालू है, तो कहाँ है? तो छपरा में है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कहलगांव ताप विद्युत संयंत्र बिहार राज्य के किस जिले में स्थित है? अब इसके पहले भी डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों, कहलगांव है जो कहाँ अवस्थित है? भागलपुर में है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार राज्य के किस जिले में अबरख का उत्खनन होता है? सभी लोग जानते होंगे मेरे ख्याल से दोस्तों कि अबरख है जो गया में मिलता है। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। बिहार में सोरे का प्रमुख उत्पादन जिला कौन है? तो सारण, स से सोरा और स से सारण। याद रखिएगा ट्रिक से दोस्तों कि बिहार में अगर सोरे का प्रमुख उत्पादक जिला पूछे तो स से सोरा और स से सारण, यानी सारण में सोरे का उत्पादन होता है। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। बरौनी ताप विद्युत परियोजना किस पर आधारित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि जो बरौनी में ताप विद्युत परियोजना है वो किस पे आधारित है? तो कोयले पर। जी हाँ दोस्तों, कोयला को जलाया जाता है और उससे विद्युत निर्माण किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक अभ्रक का उत्पादन करता है। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य? तो झारखंड। जी हाँ दोस्तों, जब झारखंड बिहार से अलग नहीं हुआ था तो बिहार नाम आता था, लेकिन अब है झारखंड अलग राज्य हो गया है। तो अगर पूछे कि भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन करता है तो इसका आंसर हो जाएगा झारखंड। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि बिहार का पहला दूरदर्शन प्रसारण केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पहला दूरदर्शन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? मुजफ्फरपुर में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पूर्वी मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो हाजीपुर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि पटना हवाई अड्डे को किस नाम से और जाना जाता है? वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों कि जो पटना हवाई अड्डा है उसे किस और नाम से जाना जाता है? तो उसको किस नाम से जाना जाता है? जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गया स्थित हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय दर्जा कब प्राप्त हुआ? तो कब प्राप्त हुआ? सन 2002 ईस्वी में गया स्थित हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त हुआ। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। वीवीआई क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राजमार्ग टू का निर्माण किसने करवाया था? जहाँ तो राष्ट्रीय राजमार्ग टू का निर्माण किसने कराया था? शेरशाह ने, यानी शेरशाह सूरी ने। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग टू है जो किन दो स्थानों को जोड़ता है? तो किन किन स्थानों को जोड़ता है? कलकत्ता से दिल्ली। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार में रेल परिवहन की शुरुआत कब हुई थी? तो रेल परिवहन की शुरुआत कब हुई थी? 1807 ईस्वी में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार का पहला आकाशवाणी केंद्र का नाम क्या है? तो बिहार में जो पहला आकाशवाणी केंद्र खुला खुला था उसका नाम क्या है? पटना, यानी पटना में हुआ था। बिहार का पहला आकाशवाणी केंद्र का नाम क्या है? या तो बिहार का पहला आकाशवाणी केंद्र कौन है? तो पटना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया था? यहाँ दोस्तों, तो ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ग्रांड ट्रंक रोड जिसे जीटी रोड भी कहा जाता है शॉर्ट में दोस्तों, ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि बंगाल से अलग करके बिहार एवं उड़ीसा नाम से नए राज्य का गठन कब किया गया? जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहले बिहार बंगाल राज्य था, उससे अलग कर करके बिहार और उड़ीसा नाम से दो राज्य का गठन किया गया कब? 1912 ईस्वी में। जी हाँ दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाद में क्या हुआ कि बिहार है जो उड़ीसा से अलग हो गया। तो बिहार है जो उड़ीसा से कब अलग हुआ दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1 अप्रैल 1936 ईस्वी को। जी हाँ दोस्तों, 1 अप्रैल को अप्रैल फूल फूल दिवस भी मनाया, अप्रैल फूल दिवस भी मनाया जाता है। तो याद रखिएगा दोस्तों कि बिहार उड़ीसा से कब अलग हुआ? इसको ट्रिक से याद रख सकते हैं कि एक अप्रैल को उड़ीसा को फूल यानी मूर्ख बना करके बिहार है जो उड़ीसा से अलग हो गया। तो बिहार उड़ीसा से कब अलग हुआ? अलग हुआ एक अप्रैल 1936 ईस्वी में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि किस वर्ष बिहार का विभाज बिहार का विभाजन कर पृथक राज्य झारखंड का गठन किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो सन 2000 ईस्वी में बिहार से अलग राज्य झारखंड का गठन किया गया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं <clears throat> कि पटना नगर निगम की स्थापना कब हुई? तो पटना नगर निगम की स्थापना सन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुई। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट तथा शेयर जरूर करें। दोस्तों बहुत मेहनत से हम वीडियो बनाते हैं, आप कमेंट या लाइक नहीं करते हैं तो बहुत मायूसी होती है। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक कमेंट जरूर करें। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि राज्य प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि राज्य प्रशासन की सबसे छोटी इकाई है वो कौन है? तो ग्राम पंचायत है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? जी हाँ, बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? तो 243 है। जी हाँ दोस्तों, अगले वर्ष चुनाव होने वाले हैं, तो इन्हीं 243 सीटों पे चुनाव होगा, इसे याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायती राज व्यवस्था का जिक्र किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एसएससी में भी कितने बार ये पूछा जा चुका है कि संविधान के किस अनुच्छेद में, तो संविधान के अनुच्छेद 40 में पंचायती राज व्यवस्था का जिक्र किया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष राजधारी सिन्हा थे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, वर्तमान में बिहार में कितने प्रमंडल है? जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्तमान में बिहार में कितने प्रमंडल है? तो कितने प्रमंडल है? नौ प्रमंडल है। इन्हीं नौ प्रमंडल के अंतर्गत अड़तीस जिले आते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि वर्तमान में बिहार बिहार विधानसभा परिषद में कुल कितने सदस्य हैं? तो कितने सदस्य हैं? पचहत्तर, सेवेंटी फाइव। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध जिला कौन है? जी हाँ दोस्तों, सूती वस्त्र उद्योग से के लिए प्रसिद्ध जिला कौन है, फेमस जिला कौन है? तो भागलपुर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला जिला कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला जिला कौन है? तो रोहतास है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन है? यानी बिहार का कौन सा जिला है जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है? तो वो कौन है? शेखपुरा है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कोसी नदी मुख्य रूप से किस जिले में बहती है? तो किस रूप से किस जिले में बहती है? सुपौल में। जी हाँ दोस्तों, कोसी को ही बिहार का शोक भी कहा जाता है दोस्तों। चलिए ये 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो बिहार से संबंधित थे, जो जीविका के एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण था।
दोस्तों देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे।